हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम गूगल पे फ़ोटो अपलोड करना सीखेंगे। फ्रेंड्स, बहुत से लोग चाहते हैं कि हम अपना फ़ोटो जो है गूगल पे अपलोड करें और हम अपने दोस्तों को दिखाएं कि हमारा फ़ोटो भी गूगल पे आ रहा है। जब भी आपका नाम सर्च करें तो आपका फ़ोटो गूगल पे दिख जाए तो कितना अच्छा लगता है, कितना मज़ा आता है। तो फ्रेंड्स, ये फ़ोटो जो है कैसे गूगल पे अपलोड किया जाता है, अगर आप जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप स्किप मत कीजिएगा, पूरा लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि मैं जो स्टेप बताने वाला हूँ अगर इस वीडियो को पूरा नहीं देख पाएंगे तो फिर आप कर नहीं पाएंगे और फिर कहेंगे कि ये वीडियो बिल्कुल बेकार है। तो फ्रेंड्स, मैं पूरी स्टेप जो है बहुत ही आसान तरीके से बताने वाला हूँ और स्टेप बाई स्टेप करके बताने वाला हूँ, एक एक स्टेप बताऊंगा ताकि आप आसानी से अपनी फ़ोटो को गूगल पे अपलोड करके अपने दोस्तों को चौंका सकते हो कि यार हमारा भी फ़ोटो गूगल पे आ रहा है और आपके दोस्त देख के चौंक जाएंगे। तो करना क्या है फ्रेंड्स, आपको सिंपल तरीका है और मैं बहुत आसान तरीके से बताऊंगा, इस वीडियो को स्किप नहीं करना है। सबसे पहले ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है, ठीक है, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा जो भी हम ट्रिक करने वाले हैं, तरीका करने वाले हैं, जिस तरीके से अपलोड करेंगे वो तरीका आपको सीखना है, फिर जाके आप अपलोड कीजिएगा अपना फ़ोटो और अपने दोस्तों से कहिएगा कि हमारा फ़ोटो यानी हमारा नाम सर्च कीजिए गूगल पे, फिर कमाल देखिए, इस तरीके से कहिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपको करना क्या है, देखिए हम यहाँ से सबसे पहले प्ले स्टोर में जाएंगे, ठीक है। प्ले स्टोर में आने के बाद से फ्रेंड्स आपको करना क्या है, यहाँ पे सर्च बॉक्स में टाइप करना है पिनट्रेस्ट। देखिए हमने टाइप किया और यहाँ पे हमने सर्च किया तो हमारे सामने पिंटरेस्ट का एक एप्लीकेशन दिख गया, यानी ऐप दिख गया। इस ऐप को फ्रेंड्स आपको अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है और इंस्टॉल होने के बाद से इसे ओपन कर लेना है, ठीक है। ओपन होने के बाद से फ्रेंड्स आपको इसमें जैसे फेसबुक पे आईडी बनाते हैं सेम वैसे इस पे भी अपनी अकाउंट बना लेना है। हमने तो ऑलरेडी बना रखा है, नहीं तो वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आपका टाइम बचाने के लिए मैंने वीडियो को मतलब अपना अकाउंट इसमें बना रखा है, आपको भी अपनी अकाउंट बना लेना है या फिर आपका फेसबुक अकाउंट है तो उससे भी आप लॉग्ड इन हो सकते हैं, ठीक है। तो आपको अपने अकाउंट से लॉग्ड इन हो जाना है या फिर नया अकाउंट क्रिएट कर लेना है, जैसे फेसबुक पे बनाते हैं सेम प्रोसेस वही है, आसान तरीके से बना पाएंगे। और अकाउंट बनने के बाद से फ्रेंड्स आपको करना क्या है, देखिए यहाँ पे आपकी जो प्रोफाइल है दिख जाएगी, देख सकते हैं। यहाँ पे हम क्लिक करते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं हमारी बहुत सारी फ़ोटो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। देख सकते हैं यहाँ पे ऑल पिन से, यानी हमारा जितना भी फ़ोटो इस पे अपलोड किए हैं सात सौ छिहत्तर फ़ोटो है। तो फ्रेंड्स इन फ़ोटो को करना क्या है, देखिए यहाँ पे आपको जो तरीका बताना वो सबसे पहले समझना है। देखिए यहाँ पे आपको एक प्लस का बटन दिखेगा, जब आप अपने प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे तो प्लस का बटन दिखेगा, आइकन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको तीन ऑप्शन दिख जाएगा। ऊपर देख सकते हैं लिखा हुआ है क्रिएट, उसके नीचे पिन, उसके नीचे बोर्ड। तो फ्रेंड्स आपको सबसे पहले जो बोर्ड लिखा हुआ है इस पर क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे फ्रेंड्स जैसे आप कोई फोल्डर बनाते हैं, अपने कंप्यूटर है या मोबाइल है उसमें फोल्डर बनाते हैं, तो सेम आपको अपनी फोल्डर बनाना है। किस टाइप का आप अपनी जो फ़ोटो है रखना चाहते हैं, यानी नेचुरल फ़ोटो है या स्काई का फ़ोटो है या लड़कों का फ़ोटो है या बच्चे का फ़ोटो है या साइकिल का फ़ोटो है या गाड़ी का है या नदी का है, जो भी फ़ोटो है आप वहाँ पे वो टाइटल में लिखना है। तो क्या लिखना है, जैसे मान लीजिए हम अपना माई या देख सकते हैं माई पिक, कुछ इस तरीके से हमने लिख दिया माई पिक, ठीक है। हम अपना फ़ोटो, खुद का फ़ोटो अपलोड करना चाहते हैं तो माई पिक हमने लिख दिया, या फिर अपना नाम भी लिख सकते हैं। जैसे हम आपको सिंपल तरीका बताऊंगा ताकि आप आसानी से अपलोड कर पाएंगे। देखिए यहाँ पे हम अपना नाम लिख दिया कृष्णा, ठीक है। और नाम लिखने के बाद से फ्रेंड्स आपको यहाँ इस पे ऑलरेडी हमने कई सारी फोल्डर बना रखे हैं, तो यहाँ पे कृष्णा, यहाँ पे कुछ और दे देंगे कुमार, देख सकते हैं कृष्णा कुमार हमने टाइप किया, ठीक है। आपको भी अपना नाम लिख लेना है। अब फिर यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है, ठीक है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद से फ्रेंड्स यहाँ पे आपको डन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। देखिए डन पे क्लिक कर दिया। अब जैसे ही डन पे क्लिक करेंगे देख सकते हैं आपके सामने जो हमने फोल्डर क्रिएट किया यहाँ पे, यानी बोर्ड क्रिएट किया, आपके सामने दिख रहा है कृष्णा कुमार, और इसमें अभी भी कोई पोस्ट हमने नहीं किया है। तो फ्रेंड्स अब आपको करना क्या है, यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप पिन पे क्लिक करना है, जो पिन लिखा हुआ है इस पे क्लिक करना है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे जो भी आप अपनी फ़ोटो को गूगल पे अपलोड करना चाहते हैं, जो भी आपका फ़ोटो है, जिस भी फ़ोटो को आप अपने फ्रेंड्स को दिखाना चाहते हो, दोस्तों को दिखाना चाहते हो, उस फ़ोटो को आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। देखिए हम यहाँ पे हम अपना ये जो यूट्यूब का थंबनेल बना रखे हैं, इसी फ़ोटो को हम चाहते हैं कि हमारे फ्रेंड्स देखें। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैं इस फ़ोटो पे क्लिक करूँगा और नेक्स्ट कर लूँगा। आपको भी अपनी जो भी फ़ोटो है उसको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ की फ़ोटो जो है आ जाएगा। यहाँ पे फ्रेंड्स देख सकते हैं लिखा हुआ है गिव your pin a title, आपकी फ़ोटो किस प्रकार की है उसके बारे में आपको लिखना है, उसका टाइटल लिखना है। तो फ्रेंड्स इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे समझने वाली बात है फ्रेंड, अब जिस नाम से आप चाहते हैं कि आपको फ़ोटो को लोग देखें, आपके फ्रेंड्स देखें, वो नाम यहाँ पे लिखना है। देखिए हम यहाँ पे टाइप करने वाले हमारे जितने भी फ्रेंड्स हैं वो हमारा नाम कृष्णा ही, यानी कृष्णा जानते हैं, या फिर हम के के मदेशिया भी लिखता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स हम यहाँ पे ज़्यादातर लोग के के मदेशिया कह के पुकारते हैं, तो यहाँ पे हम टाइप करेंगे के के, देख सकते हैं के के मदेशिया, हमने टाइप किया के के मदेशिया टाइप किया, ठीक है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स आपको करना क्या है, ये लिखने के बाद से अब आपको अपनी जो नाम है, जो नाम आप अपना मतलब एक और नाम होता है, ये तो मेरा टाइटल हो गया, यानी कृष् के के मदेशिया के के लोग पुकारते हैं, और कृष्णा मेरा नाम है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हम ये कृष्णा भी लिख लेंगे। देखिए यहाँ पे स्पेस देंगे या ब्रैकेट में कृष्णा लिख लेंगे, ठीक है। आपको भी लिख लेना है या फिर ये नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा, ठीक है। हम तो लिख लेते हैं। और यहाँ पे लिखने के बाद से फ्रेंड्स आपको करना क्या है, देखिए यहाँ पे आना है डिस्क्रिप्शन से मोर अबाउट your pin, अपने पिन के बारे में लिखना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप अपनी नाम जो लिखे हैं सबसे पहले वो लिख लीजिए। यहाँ पे हम लिख देंगे के के मधेसिया, देख सकते हैं हमने टाइप कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे आप अपनी फ़ोटो के बारे में जो लिखना चाहते हैं कि हमारी फ़ोटो ये है वो है, वो आप लिख सकते हैं। फिलहाल मैं ये नहीं लिखने वाला हूँ, वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैं बस ये लिख दिया हूँ, और जो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो लिखना है क्या है, आप जो लिखना चाहते हो लिख लीजिएगा, ठीक है। और लिखने के बाद से फ्रेंड्स यहाँ पे आपको हैशटैग लगाना है। देखिए हैशटैग में क्या लिखना है, जो आपने अब नाम लिख रखा है वहीं आपको बिना स्पेस दिए पूरा नाम लिख लेना है, के के मदेशिया। देखिए यहाँ पे हमने टाइप किया के के मदेशिया, ठीक है। आपको भी लिख लेना है। ये हैशटैग जो है आपकी फ़ोटो को सर्च करने में, यानी सर्च करने में बहुत आसान रहती है, और जो भी लोग सर्च करेंगे आपकी फ़ोटो मतलब तुरंत दिख जाती है। तो यहाँ पे ये लिख लेना है। लिखने के बाद से फ्रेंड्स आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है, ठीक है। और नेक्स्ट पे जैसे ही क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे फ्रेंड्स एक और इम्पॉर्टेंट बात है, यहाँ पे जो आपने फोल्डर बना रखी है, जैसे हमने कृष्णा कुमार नाम से बनाया है, तो ये फोल्डर यहाँ पे देख लेनी है। बहुत सारी फोल्डर है जो हमने पहले बना रखी है, ठीक है। तो यहाँ पे हम जो कृष्णा कुमार नाम से फोल्डर बनाए हैं, देख सकते हैं यहाँ पे वो हमारा फोल्डर दिख रहा है। इस फोल्डर को अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ठीक है। सेव टू कृष्णा कुमार में देख सकते हैं सेव टू कृष्णा कुमार लिखा हुआ आ गया, और यहाँ पे एक पिन यानी एक फ़ोटो हमारा उस फोल्डर में इसमें सेव हो गया। देखिए यहाँ पे हम आपको दिखा देते हैं, देख सकते हैं कृष्णा कुमार में अभी जीरो था, अभी एक हो गया। इस पर क्लिक करेंगे तो हमारा फ़ोटो यहाँ पे दिख जाएगा। तो फ्रेंड्स इस तरह करके आपको अपनी फ़ोटो इस पे अपलोड कर लेनी है। अब फ्रेंड्स आपका ये भी सवाल होगा कि हमारा फ़ोटो तो इस ऐप पे अपलोड किए हैं, तो हमारा फ़ोटो गूगल पे कैसे दिखेगा। ठीक है फ्रेंड्स, वो भी हम आपको दिखा देते हैं। यहाँ से अब आपको इस ऐप को क्लोज कर देना है, बंद कर देना, आप कुछ करना नहीं है। अब आपको करना क्या है, देखिए यहाँ पे गूगल पे आना है और यहाँ पे हम सर्च करेंगे के के मदेशिया। देखिए यहाँ पे हम टाइप कर ले रहे हैं के के मदेशिया, ठीक है, और सर्च करेंगे।
देखिए हमने के के मदेशिया सर्च किया और ये आपके सामने जो ये फ़ोटो दिख रहा है, देख सकते हैं इमेजेस लिखा हुआ है और ये जितनी भी फ़ोटो दिख रहा है फ्रेंड्स ये हमारा ही फ़ोटो है। देखिए हम फ़ोटो पे क्लिक किया और आप देख सकते हैं हमारा फ़ोटो आपके सामने दिख रहा है। यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे तो हमारा ही फ़ोटो आपको देखने को मिल रहा है और आप देख सकते हैं जो भी हमने फ़ोटो यानी जो भी हमारा फ़ोटो गूगल पे दिख रहा है वो यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है पिंटरेस्ट। तो हमने पिंटरेस्ट पे अपनी फ़ोटो अपलोड किया और वो हमारा फ़ोटो गूगल पे दिख रहा है। तो फ्रेंड्स आपको करना क्या है, गूगल पे अपलोड करने के लिए ऐसा कोई प्लेटफॉर्म नहीं है और यही एक तरीका है कि आप गूगल पे फ़ोटो अपलोड करना चाहते हैं तो आप पिंटरेस्ट है, ऐसे बहुत सारे सोशल मीडिया ऐप है जिस पे आप अपलोड कर सकते हैं। जैसे कि आप पिंटरेस्ट पे अपलोड करके हमने बता दिया और फेसबुक जो है फेसबुक पे भी आप अपलोड करेंगे तो वो भी फ़ोटो आपका पिन यानी गूगल पे देखने को मिल जाएगा। कैसे दिखेगा, आपको अपनी हैशटैग लगाना है और जिस नाम से आप उस फोटो को सर्च करना चाहते हैं उस नाम को आपको अपनी टाइटल जो भी लिखते हैं उसमें लिख लेना है, ठीक है, और हैशटैग एक लगा लेना है, ठीक है। और ऐसे ही सेम आप ट्विटर पे भी अपलोड कर सकते हैं, फ्लिपकार्ट जो होता है उस पर भी अपलोड कर सकते हैं और बहुत सारी सोशल मीडिया जहाँ पे आप अपलोड कर सकते हैं वहाँ से भी फ़ोटो आपका गूगल पे देखने को मिल जाता है। तो फ्रेंड्स आपको करना क्या है, फ़ोटो अपलोड कर देना है और अपलोड करने के बाद से फ्रेंड्स आप जैसे जैसे फ़ोटो अपलोड करते जाएंगे आपकी फ़ोटो जो भी सर्च करेगा आपका नाम को गूगल पे आपका फ़ोटो वहाँ पे दिख जाएगा। जैसे कि अभी हमने सर्च किया, देखिए यहाँ पे कृष्णा नाम से भी हम सर्च करके दिखा देते हैं। यहाँ पे गए और यहाँ पे टाइप किया कृष्णा, देखिए कृष्णा, देखिए कृष्णा टाइप किया और यहाँ पे सर्च करेंगे और यहाँ पे देखिए सर्च किया तो यहाँ पे बहुत सारी फ़ोटो आ रही थी। यहाँ पे इमेज पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं सिर्फ कृष्ण भगवान की फ़ोटो देखने को मिल रही है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं अभी हमने जो तुरंत बनाया तो वो हमारी फ़ोटो यहाँ पे नहीं दिख रहा है। तो यहाँ पे ये भी हम आपको क्लियर कर दूँ फ्रेंड, जो भी आप फ़ोटो अपलोड करेंगे पिंटरेस्ट या फ्लिपकार्ट, फेसबुक या जिस भी प्लेटफार्म पे अपलोड करेंगे वहाँ से फ़ोटो आपकी गूगल पे आने में थोड़ा टाइम लगता है, यानी दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन, दस दिन के अंदर में आपकी फ़ोटो गूगल पे शो होने लगती है। जैसे जैसे आपकी मतलब फ़ोटो अपलोड करते जाएंगे और आपकी अकाउंट जो है पुराना होता जाएगा, आपकी फ़ोटो जो है बिना मतलब कुछ करे आपकी फ़ोटो गूगल पे शो होने लगता है, यानी कोई भी सर्च करेगा तो आपकी फ़ोटो दिखने लगता है। तो फ्रेंड्स ऐसे ही गूगल पे फ़ोटो अपलोड कर पाएंगे, वो बहुत ही आसान तरीका है। इस पे बहुत सारे हमने वीडियो बना रखे हैं लिखे, उसमें बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि सर ये आपने जो तरीका बताया हमको समझ में नहीं आ रहा, हमारी फ़ोटो अपलोड कर दी है पर दिखता नहीं। तो दिखेगा फ्रेंड्स, हमारा भी फ़ोटो आपने देखा कैसे गूगल पे दिख गया। तो फ्रेंड्स उस फोटो को जो अपलोड किए हैं वो बहुत पहले का फ़ोटो है, यानी दस दिन, बीस दिन, पंद्रह दिन, सात दिन, इतने दिन पहले का फ़ोटो है जो हमारा गूगल पे दिख रहा है। और आप तुरंत अपलोड करके तुरंत देखेंगे तो तुरंत नहीं दिखेगा। अगर तुरंत दिखना चाहते हैं तो कुछ यूनिक नाम आपको अपने फ़ोटो में लिखना है, जैसे कि उस पर कोई ऑलरेडी फ़ोटो अपलोड नहीं किया, ठीक है, तो आपका तुरंत दिख सकता है, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। अगर ये वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल प्रेस कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं कुछ ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।